हेलो एवरीवन, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, आज हम करेंगे मैट्रिक्स चैप्टर से जो आए हुए क्वेश्चन हैं प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस, आज तो उनको सोल्व करेंगे। ठीक है, पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर्स के questions, these questions are very important questions. ठीक है, चलो तो फिर देखते हैं, अपन स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से जो कि 2020 बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। ये जो क्वेश्चन है वो 2020 बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। ठीक है, तो चलो देखते हैं। क्वेश्चन है find the cofactor of all the elements of, ये जो अपना मैट्रिक्स गिवन है इसके सभी एलिमेंट के कोफैक्टर निकालने हैं। ठीक है, कोफैक्टर निकालने से पहले मैं माइनर निकाल देता हूँ। देखो ध्यान से, अगर मैं इस एलिमेंट का माइनर की बात करूँ, ये एलिमेंट कौन सा है, ए वन वन, तो इसका माइनर क्या होगा, एम वन वन। इसकी बात करूँ तो माइनर कैसे निकलता है, by deleting its first row and first column, इनको डिलीट कर दो तो अपना ओनली क्या बचा, थ्री। तो ये एम वन वन का माइनर है। एम वन टू का माइनर कौन सा होगा, एम वन टू का माइनर चलो देख लेते हैं। एम वन टू का माइनर की अगर मैं बात करूंगा तो देखो एम वन टू कौन सा एलिमेंट है, ये वाला, तो कौन कौन सी, ये first row and second column delete होगा तो अपना आएगा फोर। फिर अपन बात करते हैं एम वन थ्री की, तो इसका माइनर ये वाला और ये वाला, ये दोनों मतलब second row first column delete हो जाएंगे तो अपना बचेगा माइनस टू। और फिर अपन बात करते हैं एम वन फोर, तो एम वन फोर क्या कैसे निकालेंगे, चलो बता देता हूँ अभी। तो एम वन फोर के लिए M one A one four अपना ये है, है ना, तो second row M one four नहीं सॉरी, ये आएगा अपना टू वन, ठीक है, और ये आएगा अपना two two, second row second column. ठीक है, तो ए टू टू के लिए अपन ये सेकंड रो और सेकंड कॉलम अपन डिलीट कर देंगे तो अपना बचेगा वन। ठीक है, तो ये अपने माइनर आए हैं। अगर अपन इनके कोफैक्टर बनाना चाहे तो अपना क्या चेंज होता है, चलो अभी बता देता हूँ। बस अपना साइन चेंज होता है, और साइन भी कहाँ कहाँ पे चेंज होता है, जहाँ पे i plus जे की वैल्यू, i plus जे की वैल्यू ओड आती है। क्या आती है, ओड आती है। जैसे यहाँ वन वन क्या होता है, टू, तो मतलब माइनर और कोफैक्टर सेम होंगे। यहाँ वन टू क्या होता है, थ्री, ओड है तो ओड में ये फोर है तो ये माइनस का फोर हो जाएगा। ये कितना है, टू वन, टू वन में क्या होता है, टू वन होता है थ्री, थ्री भी अपना ओड है, ओड है तो ये माइनस टू है तो ये हो जाएगा प्लस टू, और एम टू टू मतलब इवन है तो अपना वन का वन ही रहने वाला है। तो अपने कोफैक्टर आ गए हैं three minus four two one, three minus four two one. ठीक है, तो ये अपन ने कोफैक्टर अपने निकाल लिए हैं। चलो फिर नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, if A is a square matrix of order three, एक ए है जो कि ऑर्डर थ्री का एक स्क्वायर मैट्रिक्स Such that A into adjoint of A, A into adjoint of A कितना है ten I, then adjoint of A is equal to, देखो ध्यान से, ए एक कैसा है, स्क्वायर मैट्रिक्स है, ए कैसा है, स्क्वायर मैट्रिक्स है, ऑर्डर थ्री का, थ्री का मतलब थ्री बाई थ्री का, ठीक है, तो थ्री बाई थ्री का एक स्क्वायर मैट्रिक्स है और A into adjoint of A वो अपना टेन आई, तो अपने को एडजॉइंट ऑफ ए का मैग्नीट ये मोड निकालना है, डिटर्मिनेंट निकालना है, एडजॉइंट ऑफ ए का क्या निकालना है, डिटर्मिनेंट। तो चलो देखते हैं। तो सीधी सी बात है, सबसे पहले अपन डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, ये फॉर्मूला अपन ने पढ़ा हुआ है, adjoint of A into A is equal to determinant of A into I. दोनों साइड लगा दिया अपन ने डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो यहाँ क्या आएगा, adjoint of A into A का जो डिटर्मिनेंट है is equal to determinant A into I का भी डिटर्मिनेंट, ठीक है। और इसकी वैल्यू अपने को गिवन है, गिवन है या नहीं है, adjoint of A into A, A into adjoint of A की वैल्यू है टेन आई, तो अपन ने इसकी वैल्यू लिख दी यहाँ पे टेन आई, इधर अपना डिटर्मिनेंट ऑफ ए, क्योंकि आई का डिटर्मिनेंट की बात करेंगे तो वन आएगा, तो यहाँ से अपना आया determinant of A is equal to ten I का डिटर्मिनेंट, टेन आई का डिटर्मिनेंट क्या होगा, टेन। कैसे होगा ये भी बता देता हूँ। टेन आई क्या होगा, टेन इंटू आई, आई क्या होता है one zero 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 one zero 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 one, ठीक है। अच्छा, फिर टेन को अंदर अगर तुम मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ टेन आ जाएगा, यहाँ टेन आ जाएगा, यहाँ टेन आ जाएगा। अब इसको अगर तुम सोल्व करोगे तो इसका डिटर्मिनेंट आ जाएगा टेन, ठीक है, सिंपल सी बात है। चलो फिर आगे देखते हैं। तो अपना डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू टेन आ चुकी है, ठीक है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू टेन आ चुकी है। तो अपना एडजॉइंट ऑफ ए का डिटर्मिनेंट अगर कभी भी पूछ ले तो सीधा सा है डिटर्मिनेंट ए की power n minus one. N क्या है, ऑर्डर, तो यहाँ ऑर्डर कितना था, थ्री, तो यहाँ पे determinant of adjoint of A का determinant is equal to determinant A की power n minus one. Determinant A की वैल्यू अपने निकाल ली टेन, तो टेन की पावर थ्री माइनस वन मतलब टेन की पावर टू, वो आ गया अपना hundred, and this is our answer. एक बार शॉर्ट में देख सकते हैं, A into adjoint of A ten I है, तो फॉर्मूला लिखो बस तुम तो, A into adjoint A is equal to determinant A into I होता है, दोनों साइड डिटर्मिनेंट लगा दो, इसकी वैल्यू होती है टेन आई का डिटर्मिनेंट और आई का डिटर्मिनेंट वन हो जाएगा, इधर डिटर्मिनेंट ए बचा, टेन आई का डिटर्मिनेंट टेन हो जाएगा, तो डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू टेन आ गई। बस अपन फिर ये फॉर्मूला लगाएंगे तो टेन की पावर थ्री माइनस वन मतलब टेन की पावर टू, अपना आंसर आ जाएगा हंड्रेड, ऑप्शन सी। ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। चलो फिर देखते हैं नेक्स्ट वाला है, ए प्लस बी अपने को गिवन है, ए माइनस टू बी अपने को गिवन है, ए की वैल्यू निकालनी है। किसकी वैल्यू निकालनी है, ए की वैल्यू। ठीक है, तो सिंपल सी चीज़ है भाई, क्या करेंगे, देखो यहाँ पे ए प्लस बी है और यहाँ ए माइनस टू बी है, यहाँ देखो टू बी है और यहाँ अकेला बी है, तो इस फर्स्ट को अपन टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं इस फर्स्ट इस फर्स्ट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा ये two A plus two B is equal to और ये टू ज़ीरो टू टू क्या आएगा two zero two two. Second equation अपनी सेम लिख दो, a minus two B is equal to minus one one zero minus one. अगर दोनों का एलिमिनेशन से सोल्व करेंगे तो देखो ये कैंसिल हो गया, प्लस का टू बी माइनस का टू बी, ये टू ए ए हो गया अपना three A is equal to, इन दोनों को ऐड कर दो, टू माइनस वन होगा वन, जीरो वन वन होगा, टू और जीरो टू होगा और टू और माइनस वन वन होगा। ठीक है, ये आ गया। अब थ्री को इधर डिवाइड में भेज दो तो ए इज इक्वल टू आ गया अपना one upon three one one two one and this is our answer. ठीक है, चलो फिर आगे देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, इसमें अपने को ए इनवर्स निकालना है और ए इनवर्स निकालने के लिए ए इनवर्स का फॉर्मूला तुमको पता होना चाहिए। A inverse is equal to one upon determinant of A into adjoint of A. ठीक है, तो अपने को डिटर्मिनेंट ए भी निकालना पड़ेगा, एडजॉइंट ए भी निकालना पड़ेगा। तो टू बाई टू का मैट्रिक्स है तो अपने को पता है एडजॉइंट ए अपन डायरेक्ट निकाल सकते हैं। एडजॉइंट ए कैसे निकालेंगे डायरेक्ट, इन दोनों को कर दो इंटरचेंज, ये माइनस वन थ्री और इन दोनों का कर दो साइन चेंज, तो ये आएगा अपना फोर माइनस का वन। ये अपना डिटर्मिनेंट वो एडजॉइंट ऑफ ए है। डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू अपने को पता ही है कैसे निकालनी है टू बाई टू में, और बता देता हूँ मैं थोड़ा सा। देखो कैसे निकालते हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, माइनस थ्री आया, माइनस का साइन लगाओ, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, माइनस का फोर आया, तो ये minus three plus four is equal to आएगा अपना वन। तो डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू है वन, एडजॉइंट ए अपन ने निकाल ही लिया है, तो बस अब फॉर्मूला में वैल्यू रखो। फॉर्मूला क्या है, A inverse is equal is equal to one upon determinant of A into adjoint of A. तो वन अपॉन डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू है वन, एडजॉइंट ए की वैल्यू अपनी वो है ये minus one minus one four three, तो वन अपॉन वन वन ही होता है, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी यही अपना आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो चलो फिर देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, X one one zero minus two zero, ये दो मैट्रिक्स हैं जो कि मल्टीप्लाई हो रहे हैं इक्वल टू जीरो। तो देखो ध्यान से इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फिर मल्टीप्लाई कैसे करेंगे देख लेते हैं। तो फर्स्ट रो पहले फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई होगी, फिर फर्स्ट रो सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई होगी। तो फर्स्ट रो को जब फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा एक्स मल्टीप्लाई वन एक्स और ये है अपना वन मल्टीप्लाई माइनस टू, तो कितना आ गया माइनस टू। ठीक है, तो ये आया फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करने पे ये आ गया, कोई दिक्कत है नहीं है। फिर फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो अपना आएगा जीरो, सिंपल सी बात है, और इक्वल टू ओ है, ओ मतलब जीरो मैट्रिक्स, तो लगा देंगे अपन जीरो जीरो।
तो x minus two is equal to zero और zero is equal to zero सीधा दिख ही रहा है। तो x minus two equal to जब अपन जीरो रखेंगे तो ये अपना x minus two is equal to zero, तो x की वैल्यू आ गई अपनी two, and this is our answer, D वाला अपना ऑप्शन है। चलो फिर देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, three A minus B is equal to इतना है और बी की वैल्यू ये है, then find the matrix A. A matrix की वैल्यू निकालनी है, तो बस अपने को बी की वैल्यू ये वाली यहाँ पे पुट करनी है, या फिर एक काम करो बी को पहले इधर लेके जाऊँ तो ये आ गया प्लस में, ठीक है। तो थ्री ए is equal to आया five zero one one plus B, ठीक है। तो ये जो बी की वैल्यू थी ये अपन यहाँ पे रख देंगे, तो बी की वैल्यू मैं रख ही देता हूँ इस बी को काट के, तो बी की वैल्यू है अपनी फाइव जीरो वन वन। तो जब इसको और इसको अपन ऐड करेंगे, ऐड ही तो करना है, बीच में प्लस आ रहा है तो ऐड करेंगे तो फाइव कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट ऐड होंगे, फाइव फाइव हो गया टेन, ये तो ओ सॉरी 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 मैंने एक ही वैल्यू ये वैल्यू रख दी दोबारा से। चलो दोबारा से देख लो इस क्वेश्चन को, मैं आराम से बता देता हूँ। Three A minus B is equal to five zero one one है, ठीक है। ये जो अपना बी है, ये वाला माइनस बी, इसको अगर अपन उस साइड में लेके जाएंगे, दूसरी वाली साइड में, तो ये हो जाएगा किसमें, प्लस में, ठीक है। किसमें आएगा ये, प्लस बी, और जब यहाँ बी की वैल्यू रख दो बस, तो ये है five zero one one plus B है अपना फोर थ्री टू फाइव, ये है अपना बी। बी की वैल्यू रख दी, ऐड कर दो, फाइव प्लस फोर हो गया नाइन, ये हो गया अपना थ्री, ये हो गया अपना थ्री और ये हो गया अपना सिक्स। किसकी वैल्यू है ये, थ्री ए की। अब थ्री जो है वो उधर डिवाइड में जाएगा तो सभी एलिमेंट को वो डिवाइड करेगा, तो थ्री को थ्री से थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो ये आ गया अपना ए की वैल्यू, ठीक है। चलो देखते हैं फिर नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, find a matrix A such that two A minus three B plus five C is equal to zero है। बी की वैल्यू अपने को गिवन है, सी की वैल्यू अपने को गिवन है। तो देखो ध्यान से, वैल्यू रखो बस, है ना। तो ये two A minus three into B, B अपना गिवन है, वो वैल्यू मैंने यहाँ पे रख दी, ठीक है, प्लस फाइव सी, तो सी की वैल्यू अपन ने यहाँ से रख दी, दोनों वैल्यू अपन रख दी, ठीक है। अब थोड़ा सोल्व कर देते हैं, ये जो थ्री है अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो थ्री टू जा माइनस सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, ये जीरो, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है। फाइव को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, ten zero minus ten, five seven जा थर्टी फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी, ये सारे लिख दिए, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो ध्यान से, इन दोनों को कर लिया सॉल्व, ठीक है, कैसे सोल्व किया, टू ए प्लस, देखो ये टेन है और ये माइनस का साइन अगर तुम अंदर भेजोगे तो ये प्लस का होगा, ये माइनस का, ये जीरो गए तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस। ठीक है, अब सोल्व कर लो, सिक्स और ये टेन हो गया अपना सिक्सटीन, सॉरी चलो लिख ही देते हैं पहले, टेन प्लस सिक्स हो गया, ये जीरो माइनस सिक्स हो गया, ये minus ten plus minus zero या प्लस जीरो सेम ही चीज़ है, थर्टी फाइव माइनस नाइन हो गया और ये फाइव माइनस थ्री हो गया और ये थर्टी माइनस ट्वेल्व हो गया। ठीक है, तो इनको सोल्व कर दिया तो यहाँ आएगा sixteen minus six minus ten और ये माइनस का ट्वेंटी सिक्स, ये प्लस का ट्वेंटी सिक्स, ये टू और एटीन। इस पूरे के पूरे को इस साइड में लेके जाएंगे तो ये माइनस का साइन बाहर हो रहा जाएगा और टू को अंदर डिवाइड में भेज देंगे और इस माइनस को भी अंदर भेज देंगे, तो माइनस को अंदर भेजेंगे इस वाले को तो ये minus plus plus minus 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 हो जाएगा, टू से डिवाइड करेंगे टू एट जा टू थ्री जा टू फाइव जा और ये माइनस का थर्टीन, ये माइनस का वन और ये माइनस का nine, and this is our answer. चलो फिर देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, find the value of x minus y. X minus y की वैल्यू फाइंड करनी है, ये इक्वेशन अपने को गिवन है। देखो टू को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, टू को अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो ये बनेगा टू, टू थ्री जा सिक्स, ये जीरो टू एक्स, ये आया। फिर ये तो अपना सेम है ही और ये भी सेम है। ठीक है, अब इन दोनों को क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, तो ये आया टू प्लस वाई, ये आया six plus zero six, zero plus one one और ये two x plus two, two x plus two. अब देखो equating the corresponding terms, corresponding term को इक्वल कर देते हैं तो two plus y equal to हुआ अपना five, two plus y is equal to five, तो वाई की वैल्यू आ गई five minus three is equal to two, sorry five minus two आएगी, ये टू है ना, तो अपना आंसर आएगा थ्री। तो y की वैल्यू आ गई अपनी थ्री और अपने को x की वैल्यू निकालनी है तो x की वैल्यू इस इक्वेशन से आएगी, तो क्या है two x plus two is equal to eight, ये टू माइनस में जाएगा पहले तो ये two x is equal to six हो गया, फिर टू डिवाइड में जाएगा तो अपना आंसर आ गया x is equal to three. ठीक है, तो y की वैल्यू भी थ्री आई और x की वैल्यू भी थ्री आई। अपना अपने को निकालना क्या है, x minus Y, तो x की वैल्यू भी थ्री, y की वैल्यू भी थ्री, अपना आंसर आ गया जीरो। ठीक है, तो ये अपना आंसर आ चुका है। ठीक है, चलो फिर देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट वाले में देखो a given है, अपने को निकालना है a square minus five a. ठीक है, तो पहले ए स्क्वायर की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। ए स्क्वायर कैसे निकलेगा, ए इंटू ए करके। तो देखो ए स्क्वायर लिखा, ए लिखा अपन ने ये, और इन टू में ए लिख दिया, दो बार ए लिख दिया, ठीक है। तो ए स्क्वायर बन जाएगा अपना। तो चलो अब मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से करो, तो ये टू टू जा फोर, जीरो को टू से किया जीरो, और फिर वन को वन से किया तो वन, कोई दिक्कत है ही नहीं, ठीक है। तो ये अपना एक फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से कर दिया। फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से करेंगे, वो एलिमेंट यहाँ आएगा वन टू पे, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, ठीक है। तो ये टू को किया जीरो से तो जीरो, जीरो को किया वन से तो भी जीरो, और वन को किया माइनस वन से तो माइनस वन, ठीक है। चलो फिर आगे देखते हैं, थर्ड, फिर थर्ड कॉलम से करेंगे इससे, तो टू मल्टीप्लाई वन आ गया टू, फिर ये जीरो मल्टीप्लाई थ्री आ गया जीरो, और ये वन मल्टीप्लाई जीरो अपना आ गया जीरो। ऐसे ही सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से, सेकंड रो को सेकंड कॉलम से, सेकंड रो को थर्ड कॉलम से, फिर थर्ड रो को फर्स्ट कॉलम से, थर्ड रो को सेकंड कॉलम से, थर्ड रो को थर्ड कॉलम से, ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने ये नाइन एलिमेंट आएंगे, ठीक है। कितने एलिमेंट आएंगे ये नाइन। चलो इनको सोल्व कर लेते हैं। ये हुआ फोर प्लस वन फाइव, ये हो गया अपना माइनस का वन, ये बच गया अपना टू। ऐसे ही सबको ऐड कर लेना, ऐड सब्ट्रैक्ट जो भी हो रहा है, ठीक है। तो ये अपना ए स्क्वायर आ चुका है। तो बस जो फाइंड करना है वो अपन ने लिख दिया, A square minus five A, A square की वैल्यू रखी, माइनस फाइव इंटू ए की वैल्यू रख दी। अब ये फाइव अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये फाइव टू ज़ा टेन, जीरो, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा five, five into minus one minus five और ये जीरो, ठीक है। तो ये आ गया अपना। अब बस माइनस करना है तुमको, तो फाइव, ये देखो बाहर माइनस का साइन है, या तो एक काम करो इस माइनस को अंदर भेज दो, तो ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस और ये प्लस, ठीक है। अब अब कर लो फाइव माइनस टेन माइनस का फाइव माइनस का one plus zero minus one two minus five minus three, ये सेवन माइनस टेन माइनस का थ्री। तो ऐसे इसको सोल्व कर लेंगे तो अपनी वैल्यू आ जाएगी। चलो फिर देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है अपना ये, ए अपने को गिवन है, then find A inverse and solve the following system of linear equation. ये तीन इक्वेशन अपने को गिवन है और सबसे पहले अपने को ए गिवन है और ये उसका ए इनवर्स अपने को फाइंड करना है, ठीक है। चलो सबसे पहले मैं एडजॉइंट ए निकालना बता देता हूँ आपको, एडजॉइंट ए, ठीक है। इसी क्वेश्चन में बताऊंगा, आगे भी क्वेश्चन आएंगे एडजॉइंट ए के, उनमें नहीं बताऊंगा मैं, तो थोड़ा ध्यान से देखना, ठीक है। तो एडजॉइंट ए अगर अपने को निकालना है तो देखो कैसे निकालेंगे। ये अपना ए गिवन है, इसका एडजॉइंट ए निकालना है। चलो देखो पहले सभी एलिमेंट के माइनर निकाल लेते हैं। तो इसका जो माइनर है वो क्या आएगा भाई, टू टू जा माइनस फोर, माइनस का साइन और ये माइनस फोर, तो फोर प्लस फोर बन गया ना, कितना आएगा, नहीं माइनस फोर प्लस फोर, तो ये आ गया अपना ज़ीरो। कोई दिक्कत है? नहीं है। ये अपन ने क्या निकाला है, ये अपन ने निकाला है माइनर, किसका, ए वन वन का, इस फर्स्ट वाले एलिमेंट का अपन ने माइनर निकाला है। तो चलो अब देख लेते हैं फिर इस सेकंड वाले एलिमेंट का, ये जो अपना है ये वाला, इसका माइनर निकालना है। तो भाई देखो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम हटा दो, तो ये आया माइनस सिक्स और ये प्लस का फोर बन जाएगा, माइनस सिक्स प्लस फोर कितना आएगा, माइनस टू, ठीक है। फिर इसका माइनर निकाल लेते हैं, तो इन दोनों को हटा दिया, तो ये आया थ्री माइनस टू वन, ठीक है। चलो फिर आगे और देख लेते हैं। तो अब अपन सेकंड रो के माइनर निकालते हैं। तो सेकंड रो के माइनर निकालेंगे तो एट, ये टू वन का निकालेंगे तो सेकंड रो फर्स्ट कॉलम हटा देंगे, तो ये आएगा सिक्स और माइनस का साइन लगा के फिर ये five, six minus five one, ठीक है। फिर अपन देखते हैं इसका माइनर निकालेंगे तो इसको हटा दो और इसको हटा दो, तो ये आया two multiply minus two minus का फोर और ये फाइव आएगा, तो माइनस फोर बीच में माइनस लगाते हैं माइनस फाइव, तो ये आएगा माइनस का नाइन, ठीक है। चलो फिर अपन बात करते हैं नेक्स्ट वाले की। तो नेक्स्ट वाले की बात करेंगे तो चलो देख लेते हैं इस फोर का माइनर कैसे निकालेंगे। ये लो हटा दिया, ये आया टू और ये प्लस का थ्री बन जाएगा, टू प्लस थ्री कितना होता है फाइव, सिंपल सी बात है। इसका माइनर निकालेंगे तो थ्री वन का, तो ये आएगा कितना ट्वेल्व माइनस टेन, ठीक है, ट्वेल्व माइनस टेन कितना होता है टू। फिर अपन और माइनर निकालते हैं तो देखते हैं, चलो अब इसका माइनर निकालेंगे तो ये दोनों हटा दो, तो ये आया माइनस का एट और ये आया माइनस का फिफ्टीन, माइनस एट और माइनस का फिफ्टीन कितना माइनस का ट्वेंटी थ्री। फिर अपन बात करते हैं किसके माइनर की, लास्ट वाले नंबर के माइनर की, जो कि है अपना ये माइनस टू, तो ये रो और ये कॉलम हटा दो, ठीक है, तो ये आएगा अपना फोर और ये वैसे तो माइनस नाइन आएगा लेकिन प्लस का नाइन बन जाएगा क्योंकि बीच में माइनस होता है, तो ये आया four plus nine which is thirteen. ये अपने माइनर लिखे हैं, माइनर माइनर को कोफैक्टर बनाते हैं तो अपने को पता है चार जगह साइन चेंज होते हैं जहाँ जहाँ पे आई प्लस जे की वैल्यू ओड होती है इन चार जगह, तो ये प्लस का हो गया, ये माइनस का हो गया, ये प्लस का हो गया, ये माइनस का हो गया, ये अपने आगे कोफैक्टर। तो ध्यान रखना पहले माइनर लिखो, कोफैक्टर बना दो और उसका ट्रांसपोज कर दो, तो तुम्हारा आ जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए। क्या आ जाएगा adjoint of A. Adjoint of A कैसे निकालते हैं, कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करके। कोफैक्टर के लिए पहले माइनर निकाले, फिर उनको कोफैक्टर बनाया, चार जगह साइन चेंज करके फिर उसका ट्रांसपोज कर दो। तो देखो ये अपना आ गया था कोफैक्टर मैट्रिक्स, ट्रांसपोज कर दो। ट्रांसपोज कैसे होता है, जीरो टू वन ऐसे लिखो, minus one minus nine five minus five ये ऐसे, और इसको ऐसे लिख दिया, ठीक है। तो ये बन गया अपना क्या, एडजॉइंट ए, ठीक है। अब एडजॉइंट ए निकालते हैं तो भाई एडजॉइंट ए निकाल लिया अपन ने। अब ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, one upon determinant of A into adjoint of A. तो अपन क्या निकाल सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे अपन डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे आएगा टू मल्टीप्लाई में माइनस फोर और प्लस का फोर, जीरो हो जाएगा। यहाँ लेंगे अपन प्लस का थ्री, फर्स्ट रो के अलोंग मैं एक्सपेंड कर रहा हूँ, ठीक है। प्लस का थ्री लेंगे तो ये आएगा माइनस सिक्स प्लस का four, minus six plus four minus two, ठीक है। फिर अपन लेंगे प्लस का फाइव, ये वाला, तो ये वाला लेंगे तो आएगा अपना थ्री माइनस टू मतलब वन। चलो सोल्व कर लेते हैं, ये जीरो हो गया, ये माइनस सिक्स होगा, ये प्लस का फाइव, माइनस सिक्स प्लस फाइव मतलब माइनस का वन। डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू क्या आई, माइनस का वन। तो डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू अपनी आ चुकी है, तो फॉर्मूला में वैल्यू रखते हैं one upon determinant of A, तो वन अपॉन माइनस वन और ये एडजॉइंट ए लिख दिया। अब देखो बाहर क्या है अपना, वन अपॉन माइनस वन क्या होगा, माइनस का वन ही होगा, माइनस वन को अंदर भेज देते हैं तो अपना जो ए इनवर्स है वो अपना आएगा जीरो, ये प्लस का वन हो जाएगा, माइनस का two, minus two, nine, minus का ट्वेंटी थ्री, माइनस का वन, प्लस का फाइव और माइनस का थर्टीन। ये हो गया अपना ए इनवर्स। क्या हो गया अपना ये ए इनवर्स। अब देखो ध्यान से, ये मैं हटा देता हूँ, थोड़ा सा स्पेस मिल जाए अपने को, ठीक है। चलो तो फिर देखते हैं अपने को निकालना क्या है, निकालना क्या है। अब ए इनवर्स तो अपना निकल चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब अपने को सोल्व करना है इन तीन इक्वेशन को। तो इन तीन इक्वेशन में पता है अपने को, अगर अपन कोफिशिएंट मैट्रिक्स बनाएंगे तो वो ए अपना ये ही बनेगा, ठीक है, ए अपना ये ही बनेगा, है ना, जो अपने को गिवन है यहाँ पे, और उसका अपन ने ए इनवर्स पहले ही निकाल चुके हैं, ठीक है। अच्छा ए अपना चलो लिख देता हूँ फिर भी, two minus three five, three two minus four और ये वन वन माइनस टू, ये अपना ए बन गया। एक्स इज इक्वल टू हो गया अपना एक्स वाई और बी इज इक्वल टू हो गया अपना, बी कितना होता है ये इनसे बनता है eleven minus five minus three, eleven minus five minus का थ्री। तो अब अपने को x की वैल्यू निकालनी है, तो इसके लिए फॉर्मूला होता है A inverse into B. A inverse को b से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ए इनवर्स अपन लिखते हैं जीरो वन माइनस टू, ये minus two nine minus twenty three, ये माइनस वन फाइव माइनस का थर्टीन और इन टू में B eleven minus five minus three. चलो सोल्व कर लेते हैं फिर। देखो यहाँ पे ये फर्स्ट रो, ये फर्स्ट रो इस कॉलम से मल्टीप्लाई होगी, तो ये देखो वन, ये जीरो मल्टीप्लाई होगा इलेवन से तो वो तो होगा जीरो ही, ठीक है। फिर ये वन मल्टीप्लाई होगा माइनस फाइव से तो ये हुआ माइनस फाइव, माइनस टू, ये माइनस टू मल्टीप्लाई होगा माइनस थ्री से तो ये हुआ प्लस का सिक्स। तो अपना क्या आएगा यहाँ पे ओनली वन बचेगा, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं नेक्स्ट वाला, चलो देखते हैं फिर। हाँ अब देखो सेकंड रो को कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus two multiply eleven minus का ट्वेंटी टू, ठीक है। नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से तो नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव माइनस का फोर्टी फाइव, और जब ट्वेंटी थ्री को थ्री से माइनस थ्री से करेंगे तो ये आएगा प्लस का सिक्सटी थ्री, ठीक है। तो ये दोनों माइनस के ऐड करेंगे तो कितना होता है, ये होगा सिक्सटी, कितना आएगा ये इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ट्वेंटी थ्री थ्री जा ये सॉरी सिक्सटी नाइन आएगा ये, है ना। तो ये आएगा तुम्हारा माइनस का सिक्सटी सेवन और प्लस का सिक्सटी नाइन, तो अपना आंसर आ गया टू, ठीक है। चलो अब लास्ट वाला करते हैं फिर। तो लास्ट वाला अपना कुछ इस तरह से है। हाँ तो लास्ट रो को आप कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जो अपना है माइनस वन, ये जो माइनस वन है ये इलेवन से मल्टीप्लाई होगा, माइनस इलेवन आ गया। फिर ये फाइव है, माइनस फाइव से होगा तो माइनस का ट्वेंटी फाइव आ गया। माइनस थर्टीन है, माइनस थ्री से हो गया तो प्लस का थर्टी नाइन आ गया। तो ये कितना होगा अपना थर्टी सिक्स और प्लस का थर्टी नाइन, तो अपना आएगा यहाँ पे थ्री। तो x is equal to था ये, और x मतलब है अपना एक्स वाई जेड, यहाँ z और आएगा। तो x की वैल्यू है वन, y की वैल्यू है टू, z की वैल्यू है थ्री। तो ये अपनी अपना आंसर भी आ चुका है। तो ऐसे निकालते हैं अपन ए इनवर्स, और फिर अगर अपने को सॉल्यूशन निकालना है तो फॉर्मूला होता है x is equal to A inverse B से निकालते हैं, ठीक है। चलो फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, फोर ए मैट्रिक्स ए, एक मैट्रिक्स गिवन है, A plus A dash, find A plus A dash, A plus A dash निकालते हैं। तो पहले ए का ट्रांसपोज मैं निकाल लेता हूँ, ए का ट्रांसपोज करूँगा तो टू थ्री ऐसे लिख देता हूँ, ये फाइव सेवन ऐसे, ठीक है। तो ए प्लस ए डैश मतलब दोनों को ऐड कर देता हूँ, तो ये टू प्लस टू हो गया फोर, थ्री प्लस फाइव हो जाएगा अपना एट, फाइव प्लस थ्री हो जाएगा अपना एट, और ये से वन प्लस सेवन हो गया फोर्टीन। तो ए प्लस ए डैश की वैल्यू आ चुकी है। अब इसको क्या बताना है कि ये सिमेट्रिक है। तो देखो भाई सिमेट्रिक कोई भी मैट्रिक्स है ए, वो सिमेट्रिक कब होता है, जब इसका ट्रांसपोज करे और वो ए ही आ जाए। तो अब किसको सिमेट्रिक दिखाना है अपने को, ए प्लस ए डैश को। तो अब इसका ट्रांसपोज करेंगे और अगर ए प्लस ए डैश ही आ गया तो अपन बोलेंगे सिमेट्रिक है। तो ए प्लस ए डैश का डैश, ठीक है। तो ए प्लस ए डैश था अपना ये फोर एट एट फोर्टीन, इसका अगर करोगे वो रो को कॉलम में, कॉलम को रो में ट्रांसपोज करोगे, फोर एट ऐसे लिख दिया, एट फोर्टीन ऐसे लिख दिया। अब भी देखो वही है, ये सेम ही है, चेंज नहीं हुआ। तो equal to A plus A dash, तो ए प्लस ए डैश का अपन ने ट्रांसपोज किया फिर भी अपना वही आया, तो बोलेंगे सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक है। चलो फिर देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, ए की वैल्यू गिवन है एंड के ए, K into A की वैल्यू है zero three A two B twenty four, then find the value of K, A and B. तो तीनों की वैल्यू अपने को निकालनी है। तो देखो यहाँ पे जो अपना ए है ये वाला सेट यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। तो चलो एक काम करो, पहले के ए को मल्टीप्लाई कर लो। तो के ए को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा, ये अपना ए है, इसको के से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो, ये two K, three K, minus four K, ये आ गया अपना के ए। तो के ए और ये इक्वल है, के ए की जगह ये लिख दिया अपन ने zero two K three K minus four K, और ये तो अपना इक्वल टू में था ही, यहाँ से इक्वेशन बना लेंगे, जीरो इक्वल टू जीरो की कोई ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ से two K is equal to three A, ठीक है, two K is equal to three A, ये इक्वेशन काम की है अपनी। अच्छा, फिर three K is equal to two B, ये भी इक्वेशन काम की है अपनी, ठीक है। और ये माइनस का four K is equal to twenty four, ये भी इक्वेशन काम किया है। तो सबसे पहले अपन इससे के की वैल्यू निकाल लेते हैं, minus four K is equal to है ट्वेंटी फोर, तो के की वैल्यू माइनस फोर जाएगा डिवाइड में, तो इसका आंसर आएगा माइनस सिक्स, के की वैल्यू आ गई। अब ये जो अपना है three K, three A is equal to two K, three A is equal to two K की वैल्यू रख देता हूँ, थ्री को इधर डिवाइड में भेज देता हूँ, तो ये थ्री टू जा माइनस का फोर आ गया ए की वैल्यू। तीसरी इक्वेशन है two B is equal to three K, क्या है two B is equal to three K, तो यहाँ के की वैल्यू रख देता हूँ मैं माइनस का सिक्स, टू को डिवाइड में भेजेंगे तो टू थ्री जा, ये माइनस का नाइन अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो चलो इजी क्वेश्चन था वैसे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। तो ए मैट्रिक्स जो है अपना स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, find the value of A and B, A और बी दोनों की वैल्यू निकालनी है। तो अपने को पता है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में ए इक्वल टू ए का transpose equal to minus A होता है, या तो A dash equal to minus A लिख दो, ए का, या A T equal to minus A, दोनों सेम ही चीज़ है, है ना, कुछ भी अलग नहीं है इनमें। तो ये लिखा A T equal to minus A, A का ट्रांसपोज इस साइड में लिख देते हैं, जीरो टू बी ऐसे लिख दिया, ए जीरो वन ये ऐसे हो गया, minus three minus one zero ये ऐसे हो गया, ठीक है। और इस साइड में माइनस लगा के ये ए वाला ही मैट्रिक्स लिख दिया, ठीक है, माइनस लगा के ए की वैल्यू रख दी और यहाँ ए टी लिख दिया, ठीक है। चलो अब देखते हैं, माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो तो कोई दिक्कत ही नहीं है इसको, तो प्लस या माइनस से, ठीक है, ये माइनस का ए हो जाएगा, ये प्लस का, ये माइनस का, ये तो है ही प्लस का, माइनस का, माइनस का, और ये तो है ही, ठीक है। तो ये अपन ने लिख दिया। अब बस इक्वेशन बना लो, two is equal to minus A सीधा दिख रहा है, तो ए की वैल्यू माइनस टू, और अपनी बी की वैल्यू निकालनी है, minus B is equal to minus three, minus B is equal to minus three, इस माइनस वन को डिवाइड में भेजेंगे तो B is equal to three, तो ए और बी की अपनी वैल्यू आ चुकी है। फिर देखते हैं नेक्स्ट वाला question. Okay, thank you very much for the watching this video. वैसे मैं थक गया था, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ गए। ओके, हाँ एक काम करना, subscribe to this channel and like and share this video. Thank you very much.